Hello everyone, welcome back to a2z Study official YouTube channel. This is Ayush and आपका मैं Navy MR SSR 2023 में जो मैं आपको gk GS के क्वेश्चन करा रहा हूँ, ये उसका पार्ट नाइन है। ओके, और आपको इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी होगी बिकॉज इसमें एकदम अच्छे से प्रेजेंट क्वेश्चन लाया हूँ, एकदम टॉप के क्वेश्चन लाया हूँ। ठीक है, टॉप के क्वेश्चन से हमारी टॉप की mock test की ये एप्लीकेशन पे जो है लॉन्च भी है एमआर के लिए, तो वीडियो सॉल्यूशंस के साथ है, इसको आप ज़रूर ज्वाइन करें। ठीक है, आपका जो एमआर का स्कोर है काफ़ी अच्छा आएगा और 95% सिलेबस में आपको ज़रूर देखने को मिलेगा, ये तो आपको पता ही है, चाहे gk हो चाहे इंग्लिश हो। ऐसे ही सेम <coughs> जो एयरफोर्स के बच्चे तैयारी कर रहे हैं ये उनके लिए। लेट मत करिए, जितना लेट आप करेंगे उतना आपको mock test से दिक्कत होगी फिर। चलिए यहाँ पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है हमारा? पहला क्वेश्चन है कि जो union ministry of tribal affairs है, यानी केंद्र जनजातीय मामलों के जो मंत्रालय हैं, इन्होंने जो मेदारम जात्रा है, ये फेस्टिवल होता है ये, इसके लिए इन्होंने क्या करा है कि आ, मंजूर करे हैं, सैंक्शन कर दिए हैं, मतलब मंजूर कर दिए हैं। तो कितने रुपए कितने रुपए करोड़ करे हैं? तो ये करें 2.26 करोड़। ठीक है, 2.26 करोड़। ओके, ये second largest second largest fair of India है। ठीक है, second largest fair of India है। क्या है ये? Second largest fair of India है। किसके बाद? After the Kumbh Mela. First number पे जो इंडिया का आता है ना, उसमें कुंभ मेला आता है। कुंभ का जो मेला होता है लगता है, वो चीज़ है। उसके बाद ये सेकंड नंबर पे। ठीक है, कौन इसे सेलिब्रेट करता है? ठीक है, ट्राइबल अफेयर, ये तो मेदरम यात्रा है, ये कहाँ पे सेलिब्रेट होता है? मेदरम यात्रा होता है तेलंगाना में। ठीक है, कौन करता है इसे? तेलंगाना वाले करते हैं। कौन सी जनजाति करती है? द कोया ट्राइब। ठीक है, कौन सी जनजाति करती है? द कोया ट्राइब, तेलंगाना में। किन कितने दिनों के लिए होता है? चार दिनों के लिए होता है। ठीक है, और इससे ज़्यादा डिटेल्स दूं क्या? और ये 16 से 19 फरवरी के बीच में इस साल मनाया गया था 2022 में। ठीक है, 16 से फरवरी के बीच में इस साल 2022 में मनाया गया था। और ये आ, एक साल में दो बार मनाते हैं। ठीक है, once in a sorry once in a two year, sorry दो साल में एक बार। ठीक है, दो साल में एक बार और फरवरी के महीने में होता है, once in a two year, यानी ये जो त्यौहार होता है हर दो साल बाद आता है और हमेशा फरवरी के महीने में ही आएगा। ठीक है, किसके महीने में आएगा? फरवरी के महीने में। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। लिनक्स क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑब्वियस सी बात है। लिनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओके, क्वेश्चन नंबर थ्री।
In which of the following years India Nepal treaty, India Nepal treaty of peace and friendship was signed. जो इंडिया और नेपाल के बीच में ये हस्ताक्षर किए गए थे <clears throat> इसको कहते हैं India Nepal treaty of peace and friendship. कब करे गए थे? तो ये करे गए थे 1950 में, ठीक है। कब करे गए थे? 31 जुलाई 1950 में, ये एग्जैक्ट डेट है 31 जुलाई 1950 में, ठीक है। इंडिया नेपाल ने करा था पीस एंड फ्रेंडशिप का, किस लिए करा था? ताकि ये अपनी जो दोनों कंट्रीज हैं, क्योंकि ये गोरखा आर्मी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है ना, इसलिए, ठीक है। सगौली ट्रीटी भी बोली जाती है इसे। आ, ये परीश ब्रैडशॉ जो कंपनी है और राजगुरु गजराज मिश्रा जो है नेपाल के बिहाफ में, इन्होंने एक दूसरे जो है ब्रिटिश राज के अंदर साइन करा था इन लोग को बाहर निकालने, ठीक है। चलिए, चेयरपर्सन ऑफ सीबीएसई, चेयर सीबीएसई के चेयरपर्सन को किसको लगाया गया? तो इस बार लगाया गया निधि छिबीर को, ठीक है, निधि छिब्बर को। <clears throat> Okay, international court of justice, very easy question है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है और यही क्वेश्चन आपको एमआर में देखने को मिलेगा नीदरलैंड्स में, इसमें नीदरलैंड्स हेग में, ठीक है। चलिए, कार्ल मैक्स के द्वारा कौन सी किताब लिखी गई है? तो ये लिखी गई है ऊपर की जो दो और तीसरी है ना, यानी the communist manifesto and Das Kapital, ये जो है दोनों किताबें लिखी गई हैं। अभी जो पावर ग्रिड कॉरपोरेशन के जो ऑपरेशंस होते हैं, इसका डायरेक्टर किसको सिलेक्ट करा गया है? तो उसके सिलेक्ट करा गया है आर के त्यागी को, ठीक है। किसको सिलेक्ट करा गया है? आर के त्यागी को सिलेक्ट करा गया है। कब करा था ये, कब तक लेंगे? मतलब मार्च इकतीस, ठीक है, मार्च इकतीस दो हज़ार छब्बीस तक इनका जो कॉन्ट्रैक्ट है इनसे अब लगा रहेगा, ठीक है। और अगर ऑर्डर आते हैं आगे तो इसके आगे भी ये लोग पहुंचा देंगे, ठीक है। और, और इसमें इस, इसका जो हेडक्वार्टर है, एचक्यू है, ये कहाँ पे है? गुड़गांव में, है ना। अभी प्रेजेंट डेट में गुड़गांव नहीं है, गुरुग्राम है, ठीक है, लेकिन लोग अभी भी इसे गुड़गांव ही बोलते हैं, गुड़गांव यहाँ पे लिख देता हूँ। चलो, सोडियम सॉल्ट ऑफ, ये क्या है? अ, जो ब्रेड को एकदम सॉफ्ट और स्पंजी, जब हम केक बनाते हैं ना तो वो जो एक ब्राउनी जिसे हम कहते हैं शायद, वो एकदम ना ये बेकिंग सोडा मिलाने से एकदम सॉफ्ट बन जाता है, तो उस केमिकल का नाम बताना है, तो ये है सी ओ टू, ठीक है। क्या होता है <clears throat> जब हम बेकिंग सोडा मिलाते हैं तो बेकिंग सोडा में सी ओ टू भी होता है <clears throat> जिसके मारे <clears throat> एक मिनट रुके, जिसके मारे जो है ये आ, क्या बोलते हैं उस चीज़ को एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बना देता है। एओ ट्राइब, ठीक है, नागालैंड की आओ ट्राइब जनजाति का विशेष त्यौहार है एक, ठीक है, विशेष त्यौहार है। अब आप लोग नागालैंड सुना है तो हॉर्नबिल लगा दोगे, लेकिन गलत है, ये मुआत्सु फेस्टिवल है, ठीक है, आओ ट्राइब का है। जब आ, ये जो बीज हैं बो दिए जाते हैं तो उस फेस्टिवल का नाम पूछा गया, तो ये मुआत्सु फेस्टिवल है, ठीक है।
और ये ओ ट्राइब के हिसाब से मनाया जाता है। जो दोनों के दोनों हैं मैन एंड वुमेन की, ये ये सारे लोग ऐसे डांस वांस करते हैं, मतलब जैसे होता है। तो इनके दो है, एक तो हॉर्नबिल भी है, मोआत्सु भी है, और एक सेक्रेनई करके है, यहाँ पे लिखवा देता हूँ, सेक सेक्रेनई फेस्टिवल, ठीक है, सेक्रेनई फेस्टिवल भी, हॉर्नबिल फेस्टिवल और ये मोआत्सु फेस्टिवल, ये भी किसका है, नागालैंड का ही, नागालैंड, और ये भी नागालैंड, यहाँ पे लिखवा देता हूँ, ठीक है। ये ओआओ जनजाति का है और ये <clears throat> हाँ चलिए इतना काफ़ी आप लोगों के लिए, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आएगा भी नहीं बाहर, ये दोनों में आ सकता है, एस एस आर ने भी दोनों में, क्योंकि इजी क्वेश्चन भी है ना थोड़ा सा। Women president Indian National Congress की कौन है? सरोजिनी नायडू, पहली, सॉरी सरोजिनी नायडू एनी बेसेंट, ठीक है, पहली, पहली सबसे पहली first women president of Indian National Congress Annie Besant, ठीक है। कब के सेशन में थी? कलकत्ता के सेशन में, ठीक है, कलकत्ता उस टाइम पे बोला जाता था, कलकत्ता सेशन ऑफ 1917, ठीक है, इस टाइम पे ये फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट थी, ठीक है। इन्होंने ही एक होम रूल लीग का बहुत फेमस क्वेश्चन है, हमेशा आता है, होम रूल लीग इन्होंने ही जो है स्टार्ट करी थी। लीग की स्पेलिंग अच्छे से लिख दी जाए, <clears throat> 1916 में, 1916 में, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 11, आ, इसमें से कौन सा जो है स्टेटमेंट सही? The government launch प्रधानमंत्री मुद्रा योजना इन 2015, ठीक है, मुझको तो ये सही लग रही है, करा था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मुद्रा जो है micro units development and refinance agency limited, हाँ इसका फुल फॉर्म भी यही है। मुद्रा जो है शिशु, किशोर और तरुण, इन्होंने ये 3 प्रोडक्ट्स बनाने के लिए बोला था, ठीक है। ऑल ऑफ द अबव एकदम सही है, ठीक है, सारा इसमें जो है सही होगा, इसमें कोई गलत नहीं है। क्योटो प्रोटोकॉल बहुत फेमस है, क्या है ये क्योटो प्रोटोकॉल है? ग्लोबल वार्मिंग को कम करना, <clears throat> ठीक है। ये जो क्योटो प्रोटोकॉल है ना, इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लीजिए। क्योटो प्रोटोकॉल जो है, जापान में एक क्योटो जगह है, वहाँ पे इसे अपनाया गया था, ठीक है। एक बार उन्नीस सौ सत, उन्नीस सौ सत्तानवे, सतहत्तर कह रहा हूँ, उन्नीस सौ सत्तानवे में आ, इसको अपनाया गया था। और ये जो फोर्स में था ना, मतलब एक्शन में आप बना तो लिया था, लेकिन ऐसा भी होता है ना कुछ कुछ चीज़ें कभी लेट आ जाती है। 2005 तक ही जापान में आया गया था कि जो ग्लोबल वार्मिंग है उसके, उसको कम करना है, ठीक है। क्या करना है उसको कम करना है। चलिए यहाँ पे लिखता हूँ, Indian women lawn ball team जो है, इन्होंने किस देश को हरा के एक गोल्ड मेडल जीता है? तो किसको जीता है? साउथ अफ्रीका को हरा के, ठीक है। किसको जीता है? साउथ अफ्रीका को हरा के। और जो इनका कॉमनवेल्थ गेम्स का है वैसे तो ये। चलिए इसमें और कुछ खास बात है मैंने जो बीट दो हज़ार अठारह नहीं, ये सब नहीं है। चलिए ये साउथ अफ्रीका को हरा के जीता है, इतना काफ़ी है आप लोगों के लिए, ठीक है। चलिए कौन सा स्टेट ऐसा है जो ब्लू माउंटेन्स, ये ब्लू माउंटेन्स इसका नाम है, और ये माउंटेन मतलब हर पर्वत के सामने लगाते हैं, माउंटेन पीक है जो, ये कहाँ पे है? ये मिजोरम में, ठीक है। कहाँ पे है? मिजोरम में। पंद्रह क्वेश्चन, एक क्लिप आर्ट, चलिए डायरेक्ट बता देता हूँ, क्लिप आर्ट होता है जो एक इमेजेस को थोड़ा सा एडजस्ट करने में या फिर बनाने में काम आता है। इंटरनेशनल डेट लाइन क्या है, पहली बात तो ये, और ये कब आया था? ये अठारह सौ चौरासी में फिक्स हो गया था। <clears throat> ये एक इमेजिनरी लाइन है धरती के सरफेस पे जो बाउंड्री बताती है, ठीक है, वन डे एंड नेक्स्ट, मतलब जैसे एक दिन हो गया और फिर अगले दिन, टाइम जोन के हिसाब से ये होता है। मजौली एक रिवर आइलैंड है जो रिवर आइलैंड है जो कहाँ, कौन सी रिवर के, कौन सी नदी के पास है? तो ये ब्रह्मपुत्र नदी के पास है। कहाँ पे है ये भी जानना जरूरी है, याद रख लेना इसको, असम में है, असम में, ठीक है। प्रोविजंस रिगार्डिंग फंडामेंटल ड्यूटीज, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में किस अनुच्छेद के मौलिक कर्तव्यों से संबंधित प्रावधान है? तो ये है अनुच्छेद इक्यावन ए यानी आर्टिकल इक्यावन ए, ठीक है। और, और कुछ आर्टिकल के बारे में आपको जान लेना चाहिए, नहीं वैसे इतना काफ़ी है, ठीक है। आ, कौन से साल में श्रीलंका जो है पोर्टुगीज यानी पुर्तगालियों के द्वारा डिस्कवर करा गया था? तो ये करा गया था पंद्रह सौ पाँच में। अब ये कुछ है, इसको मिक्स करना है, जैसे कि गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, सुनहरी क्रांति है, धूसर क्रांति यानी ग्रे रेवोल्यूशन, येलो रेवोल्यूशन पीली क्रांति, ये सब किससे है, और ये आपके ऑप्शन है, ठीक है। तो ये आपको बताना है। तो अगर लाइव क्लास होती तो आप ज़रूर बताते, तुक्का मारता कोई कोई, लेकिन मैं बता देता हूँ। गोल्डन रेवोल्यूशन जो है हॉर्टिकल्चर एंड हनी यानी शहद से रिलेटेड है, तो ए का तो टू हो गया और ऑप्शन नंबर वन एकदम सही है, ठीक है। जो ग्रे रेवोल्यूशन है ये आपका बी जो है फोर से है, फर्टिलाइजर से यानी खाद से, मिट्टी जो होती है खाद वाद जो ग्रे कलर के होते हैं ना वो, इसलिए। येलो रेवोल्यूशन किस लिए है? ऑयल सीड यानी जो तेल के तिलहन उत्पादन होती है उनके लिए, ठीक है। और ब्लैक रेवोल्यूशन पेट्रोल से। ये सब रेवोल्यूशन क्यों हुए थे? सस्ते करने के लिए या फिर और ज़्यादा प्रोड्यूस करने के लिए। ओके, रेंज क्या है नैनोमीटर्स में एक इस साइन की, ठीक है, क्या बोलते हैं इसे, लेंथ बोलते हैं ना, बैंगनी प्रकाश के परास की एनएम में क्या है, क्या है, ठीक है। तो क्या है वो साढ़े तीन, तीन सौ अस्सी से साढ़े चार सौ, ठीक है। क्या है तीन सौ अस्सी से जो वेवलेंथ है, ठीक है, मैं साइन भूल, दो मिनट के लिए नाम भूल गया था इस साइन का, वेवलेंथ इसे कहते हैं, ठीक है, कितनी है तीन सौ अस्सी से साढ़े चार सौ।
चलिए आगे चलते हैं। वर्ल्ड वेटलैंड्स डे किस दिन 2022 में, इसका जो थीम था वो क्या था, सॉरी इसका जो थीम था क्या था, तो इसका था wetlands action for people and nature. Nature होगा क्या? नहीं, नेचर होगा यार, ठीक है, क्या होगा? नेचर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे, श्रीलंका और इंडिया एक नैरो चैनल से जो है डिवाइडेड हो रखे हैं, तो किसके लिए हो रखे हैं? The Palk Strait of the Gulf and the Gulf of Mannar, इससे जो है श्रीलंका और इंडिया के बीच में डिवाइड डिवीजन हो रखा है, ठीक है। ऐसा कौन सा हार्मोन है जब कोई ब्लड प्रेशर से बंदा क्या बोलते हैं रक्तचाप में उल्लेखनीय गिरावट से पीड़ित व्यक्ति को कौन सा हार्मोन दिया जाता है? जब उसका जो ब्लड प्रेशर है गिरने लगता है तो उसको दिया जाता है एड्रेनालाइन। जब हमारा दिल कम खून फेंकने लगता है तो जब हमें एड्रेनालाइन का इंजेक्शन दिया जाता है, जिससे कि हमारा जो खून जो है पंप होने लगता है, शरीर गर्म हो जाता है। थॉमस कप पंद्रह मई दो हज़ार बाईस को बाईस को कौन सी कंट्री ने जीता था? तो ये जीता था मलेशिया ने, ठीक है। क्या जीता था? किसको हराया था? बैंकॉक को, ठीक है, मलेशिया ने जीता था बैंकॉक को हरा के। स्कोर देखिए इनका क्या चल रहा था, तीन जीरो का चल रहा था, ठीक है, तीन जीरो का। चौदह टाइम्स चैंपियन है, ठीक है, चौदह टाइम चैंपियन है कौन? बैंकॉक। तो सोचो चौदह बार जीती है और एक बारी में मलेशिया से हार गई। चलिए आज का ये क्वेश्चन यहीं पे एंड करते हैं। आगे बस टोटल पच्चीस क्वेश्चन आया था, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, अदरवाइज मैंने आपको अपना नंबर दिया ही है तो उसमें भी आप पूछ सकते हैं, ठीक है, व्हाट्सएप करके। कॉल मत करिएगा, कॉल उठाता नहीं मैं, ठीक है, उठाएंगे तो काट दूंगा, ब्लॉक कर दूंगा फिर, क्योंकि बहुत बच्चे मेरे को बार बार परेशान भी करते हैं ऐसे, ठीक है। चलिए बाकी हम कल मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।